Hello Friends, आज हम आपके लिए अंडा बनाने का ऐसा अनोखा तरीका लेकर आए हैं जो कि आपने कभी भी नहीं बनाई होगी और कभी भी नहीं खाई होगी। इतनी ज़्यादा मज़ेदार ये receipe होती है। तो चलिए देर ना करते हुए इस receipe को कैसे बनाया जाता है देख लेते हैं। यहाँ पर मैंने एक बॉल ले लिया, उस पर हम अंडे को इस तरीके से फोड़ते हुए डाल देंगे। यहाँ पर हम पाँच अंडे की इस receipe को बना रहे हैं। तो फ्रेंड्स चलते हैं cooking की प्रोसेस पे। यहाँ पर मैंने रख दिया है गैस पर कढ़ाई। कढ़ाई पे डालेंगे पानी। पानी हमें उतनी लेनी है जितने की हमारी जो हम कटोरी लेंगे वो कटोरी की हाफ आनी चाहिए। ये देखिए इस तरीके जो हर घर में पाई जाती है उस तरीके से हमने कटोरी ले ली। कटोरी पे भी पानी भर लेना है हाफ। तो देखिए इस तरीके से हम अच्छे से इसे बीच में सेट कर लेते हैं। उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे साइड पे प्याज। तो यहाँ पर मैंने दो प्याज को कट किया है, साथ ही दो टमाटर को भी इस तरीके से हमने कट किया है। उसी के साथ दो हरी मिर्च को भी हमने इस तरीके से कट किया है। इन सभी को अच्छे से अरेंज करने के बाद एक इंच अदरक का टुकड़ा और छः से सात लहसुन की कलियां ऐड करेंगे, उसे भी डाल देंगे। और जो बीच में हमने कटोरी रखा ना उसमें हम डाल देंगे मटर। ये फ्रेश मटर है, चाहो तो आप फ्रोज़न मटर का भी यूज़ कर सकते हैं। और जो हमने अंडे फोड़ करके रखे थे उस पर डालेंगे स्वाद के अनुसार नमक और एक चौथाई चम्मच चिली फ्लेक्स मतलब कूटा हुआ लाल मिर्च। और इन सभी को अच्छे से फेंट लेंगे, अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि जब अंडे को पकाएंगे ना वो कहीं से भी फीकी ना लगे, इस वजह से फेंट लेंगे अच्छे से। और ये देखिए हमने इसे फेंट लिया, इसे रखते हैं अब हम सीधे मटर के ऊपर, जो कि हमने कटोरी पे मटर डाला था उसके ऊपर सीधे इस तरीके से रख लेना है। और बस इसकी लिड लगा के करीबन सात से आठ मिनट तक मीडियम फ्लेम पर पकाना है। तो फ्रेंड्स सात से आठ मिनट में एक साथ सभी चीज़ें पक जाती है। जो हमने ग्रेवी के लिए प्याज, टमाटर, मिर्च, अदरक, लहसुन को पकाया वो भी बहुत अच्छे से पकती है। साथ ही हमने जो मटर डाला था वो भी पक गई। और ये देखिए अंडे भी बहुत अच्छे से सात से आठ मिनट के अंदर ही पक गई है। अब हमने कर दिया यहाँ पर गैस बंद और बस अंडे वाली जो बाउल थी ना उसे हम हटा लेंगे, निकाल लेंगे, मतलब ठंडा होने के लिए साइड रखेंगे। और साथ ही जो मटर वाली कटोरी थी ना उसे भी हम निकाल लेते हैं। ये देखिए इस तरीके से। और मटर भी देख सकते हैं दोस्तों, देखने से ही समझ में आ रही है कि मटर भी ना बहुत अच्छे से यहाँ पर पक गई है। ये देखिए है ना। तो यहाँ पर मैं आपको एक तोड़कर दिखाना चाहूँगी कि कितने अच्छे से मटर हमारी पक करके तैयार हुई है। ये देखिए एकदम अच्छे से यहाँ पर सॉफ्ट हो गई है मटर। चलिए इसे भी रखते हैं साइड में। और जो हमने कढ़ाई पर ग्रेवी के लिए यहाँ पर प्याज टमाटर डाला था ना, तो जो टमाटर की जो छिलके होते हैं ना वो नहीं पकते हैं, है ना। तो उसे हमें क्या करना है, छिलका को हमें इस तरीके से निकाल लेना है। सभी छिलकों, टमाटर की जो छिलके हैं वो हमें इस तरीके से कटोरी पे निकाल करके हटा देंगे। और जो बाकी प्याज, टमाटर, मिर्च, अदरक, लहसुन है ना उसे हमें मिक्सर जार में डाल करके अच्छे से एकदम फाइन बारीक पीस लेना है। तो अभी तो थोड़ी गर्म है, फिर भी हम मिक्सर जार में डाल करके इसे ठंडा करने के बाद पीस लेंगे। तो अभी हम निकाल लेते हैं इस तरीके से।
और ये जो कढ़ाई में बची हुई पानी है पूरी फ्लेवरफुल पानी है, तो ये पानी को भी हमें वेस्ट नहीं करना है। इसे भी हम इस तरीके से कटोरी में निकाल करके साइड रखते हैं, आगे हम यूज़ करेंगे। और ये देखिए मसाले को भी हमने बहुत अच्छे से पीस लिया था, जो कि हमने प्याज टमाटर पकाया था ना वो। और उसके बाद दोस्तों फिर से मैंने रख दिया गैस पर कढ़ाई। कढ़ाई पर डालेंगे तेल। तो यहाँ पर मैंने एक बड़ा चम्मच तेल भर करके डाला है। तेल को अच्छे से गर्म करने के बाद जो हमने टमाटर, प्याज, अदरक, लहसुन, मिर्च को पीसा था ना, बस वो इस टाइम पर पे ऐड कर देना है। और डालने के बाद थोड़े से छींटे ज़रूर आते हैं, थोड़ा सावधानी बरतते हुए हमने इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। अच्छे से चम्मच चलाते हुए यहाँ पर भून लेना है, क्योंकि ऑलरेडी ये पकी हुई है बहुत अच्छे से, बस इसे अच्छे से भुनाई करनी है। तो हम इस तरीके से मीडियम फ्लेम पे इसे चम्मच चलाते हुए अच्छे से भून लेंगे। और इस receipe की सबसे ख़ास बात दोस्तों, पांच अंडे से ये receipe बन करके तैयार होती है और इस receipe को पाँच से भी ज़्यादा लोग खा सकते हैं आराम से, जो कि खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है। आप आगे देखिएगा, आपको देखने से ही समझ में आएगी। और ये देखिए मसाले को हमने बहुत अच्छे से यहाँ पर भून लिया है और जो मसालों का जो टेक्सचर भी है ना बहुत अच्छा है, एकदम दानेदार लग रहा है। तो फ्रेंड्स अब हमें क्या करना है, इसे स्टेज पे हमें ऐड करनी है सूखे मसाले। तो सबसे पहले नमक ऐड करेंगे स्वाद के अनुसार, एक चम्मच हल्दी पाउडर, दो चम्मच धनिया का पाउडर, एक चम्मच जीरा पाउडर, एक चम्मच किचन किंग मसाला डाल रहे हैं। और तीखापन के लिए हमने पहले ही हरी मिर्च ऐड की थी, तो वो काफ़ी ज़्यादा तीखी वाली मिर्च थी। तो अब हम इस स्टेज पे कश्मीरी लाल मिर्च ऐड करेंगे दो छोटे चम्मच, तो वो भी हम इस टाइम पे ही ऐड कर देते हैं ताकि मसालों के साथ बहुत अच्छे से वो मिक्स हो जाए। तो यहाँ पर हमने दो चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च ऐड कर दी है और बस इन सभी को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। मसाले की रंगत कितनी ज़्यादा अच्छी लग रही है, मसालों का टेक्सचर कितना ज़्यादा अच्छा लगता है, उससे कई गुना ज़्यादा ये खाने में स्वादिष्ट होता है। जो बचा हुआ पानी था ना फ्लेवरफुल, जिसमें हमने प्याज टमाटर पकाया था, बस उसे डाल करके अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और मसाले को इसी तरीके से पकने देते हैं लो फ्लेम पे। तो लो फ्लेम पे जब तक हमारे इधर मसाले पक रहे हैं तब तक हम कर लेते हैं अंडे को डीमोल्ड। तो यहाँ पर देख सकते हैं चाकू की सहायता से किनारों से हमें इस तरीके से कट लगा लेना है ताकि जब हम इसे निकालें तो बहुत आसानी से ये निकल जाए। और ठंडी भी हो गई ना तो बहुत जल्दी निकल सकती है। तो ये देखिए हमने किनारों से इस तरीके से काट लिया और उसके बाद ऊपर एक थाली रख ली बड़ी और उसे हमें इस तरीके से टैप कर लेना है। और ये देखिए बहुत ही आसानी से निकल गई है और इसे हम पलट लेते हैं और इसके हम छोटे छोटे पीसेस में कटिंग कर लेते हैं। क्योंकि हमने इसमें नमक और कूटी हुई लाल मिर्च भी ऐड की ना, तो इससे बहुत अच्छा अंडों में भी टेस्ट आता है। और ये देखिए इसके अपने हिसाब से जैसी आपको इसकी पीस पसंद है, छोटी बड़ी स्क्वायर में करना है या फिर आपको कोई भी शेप में करना है, वैसा आप कर सकते हैं। तो हम यहाँ पर आज इसे बिल्कुल पनीर की तरह काटेंगे स्क्वायर में। तो हमने इस पर इस तरीके से क्यूब्स में कट किया है और बहुत ही आसानी से ये कट भी जा रही है। बहुत ही सॉफ्ट बन करके अंडे जो पक करके तैयार हुई है। ये देखिए, आप जिसे भी खिलाएंगे तो आपकी तारीफ़ करते नहीं थकेगा, इतनी ज़्यादा टेस्टी होता है। जब कभी कोई मेहमान आए, आपको कोई सब्ज़ी समझ में ना आए तो सबसे बेस्ट ऑप्शन है ये। ये देखिए, अंडे को मैं आपको यहाँ उठा कर दिखा रही हूँ, कितने अच्छे से पकी हुई है और एकदम सॉफ्ट बन करके ये तैयार हुई है। बहुत अच्छे से क्लियर नहीं दिख रही है, पर ऐसे रियल देखो तो बहुत अच्छी लग रही है। पर ये देखिए, है ना। तो चलिए अब हम क्या करते हैं, इसे भी ऐड करते हैं अपने मसालों पे, क्योंकि मसाला भी हमारा बहुत अच्छे से यहाँ पर भुन चुका है। इसे ऐड करने के बाद जो दोस्तों मटर था ना, वो भी हम समेत पानी ऐड करेंगे, पानी को वेस्ट नहीं करेंगे और इन सभी को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। ये देखिए, देखने से तो ऐसा लग रहा है कि जानो हमने मटर पनीर बनाया हो। और जो अंडे थे ना, क्यूब्स में कटे होने की वजह से सेम लग रहे हैं कि ये पनीर ही है। अंडे भी प्रोटीन से भरपूर होता है, अंडा भी हमारे लिए बेहद ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। तो आप एक बार इस तरीके से बनाइएगा, काफ़ी ज़्यादा हेल्दी food है, तो आप एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। बच्चों से लेकर बड़ों तक सभी को बहुत ही ज़्यादा ये receipe पसंद आएगा। तो फ्रेंड्स, हम इसे क्या करेंगे, लो फ्लेम पे करीबन पाँच मिनट के लिए ढक करके पकाएंगे। और पाँच मिनट के बाद जब मैंने इसकी लिड हटाई तो बहुत अच्छे से हमारे यहाँ पर अंडा और मटर की ये मज़ेदार सी receipe बन करके तैयार हुई थी। बस ऊपर से डालेंगे हरा धनिया इसे गार्निश करने के लिए और बस इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और बस गैस बंद करके इसे गर्मा गर्म सर्व करेंगे। आप इसे चावल, पराठा या फिर रोटी के साथ सर्व कर सकते हैं, सभी के साथ ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। आप जब भी इस तरीके से ट्राई करेंगे, जब भी बनाएंगे तो आपको और आपकी फैमिली को ये receipe सच में दोस्तों बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। जिसे भी खिलाएंगे आपसे receipe ज़रूर पूछेगा कि आपने इस receipe को कैसे बनाया। तो लीजिए फ्रेंड्स, बन करके तैयार है अंडा मटर की नई receipe, बिल्कुल नए तरीके से नए स्वाद में। receipe पसंद आई हो तो लाइक करिएगा, साथ ही सब्सक्राइब जरूर करिएगा, क्योंकि इसी तरह की रोज़ हम आपके लिए नई नई receipe लेकर आते हैं। मिलते हैं नए receipe के साथ। Bye bye and thank you.